हलो दोस्तो मैं Dr.Bharas Singhania Skin Specialist Singhania Skin Clinic, क्राइपूर आस इस वीडियो में मैं आप लोगों को isteroid cream के side effects के बारे में जानकरी दूकर क्या आप भी चेहरे पर isteroid cream जैसे की बेटनोवेट, पैंडंग, स्किन लाइट, नोसकार, स्किन शाइन, मेला केर, इत्यादी लगाते हैं, यदि हाँ तो साउधान हो जाईए, इन सब क्रिम्स में स्टिरोइड होता है, जिसका इस्तमाल डॉक्टर की सलाह पर ही करना होता है, यह सब क्रिम्स बिना स्किन स्किन स्पेस्लिस की सलाह के लगाने से बहुत तकलिफ होती है, बिना स्किन स्पेस्लिस की सलाह के लगाने की नहीं होती है, लोग स्वेम से या जोला चाप डॉक्टर की सलाह से इस तरह की क्रिम्स का इस्तमाल गोरे होने के लिए, या मुहां से जाई के उपचार के लिए क क्रिम्स की आधि हो जाती है क्रिम्स को बढ़ करने पर चेहरा वापस काला दिखने लगता है मुआ से और ज्यादा उभर कर आ जाते हैं ये सब स्यार्भ क्रीम के साइड एफेक्ट्स होते हैं लंभी ओधी तक स्यारण क ीम लगाने से तवचा पतली हो जाती है जिससे तवचा बहुत नाजूप और सेंसिटी हो जाती है धूप में जाने से चेहरा लाल हो जाता है एवं जलन होने लगती है तवचा के अंदर खुन की बारिक-बारिक नलिया दिखने लगती है चेहरे पर लाल-लाल दाने आने लगते ह हुंसिया बन जाती हैं कील मुहा से इत्यादी बन जाते हैं पस भी आने लगता है बहुत सारे पेशेंट्स के चेहरे पर अंचाहे बाल भी दिखने लगते हैं लंबे समय तक ये क्रेम्स चेहरे पर लगाने से जुर्या आने लगती हैं आखों पर भी इसका पर लगता है लंबी समय तक ये क्रिम्स लगाने के बार अगर आप लिकी कुबंकरना चाहे तो बंद करना मुष्किल होता है क्योंकि चेहरे को इन क्रेफ्स की आदत हो जाती हैं बंद करने पर स्कीन में जलन, रुखा पन, खुजली, दानों का बढ़ना, चेहरे में काला इत्यादी दिखने लगता है यह क्रिम स्किन विशेशक की सला से यह बताये गए समय तक ही इस्तमाल करना चाहिए अन्यथा स्किन खराब हो सकती है स्किन संबंदित कोई भी समस्या होने पर अपने स्किन स्पेस्लिस से संपर करें आपको स्किन संबंदित कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप हमारे वेबसाइट www.thinganiaskincallclinic.com में जाकर सला ले सकते हैं या फिर comment box में अपनी query लिख सकते हैं हम जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे धन्यवाद